एक बार किसी ने बुद्ध से पूछा इस जीवन का मुल्य क्या है। बुद्ध ने उस आदमी को एक पत्थर दे कर कहा कि पहले इस पत्थर की कीमत मालूम करके आओ। फिर में तुम्हारे प्रश्न का उत्तर देता हूँ। ध्यान रहे बेटा, इस पत्थर को बेचना नहीं है, सिर्फ कीमत मालूम करनी है। जब वो आदमी मार्केट घुमके वापस आया, तो वो चोक गया था। वो कहता है कि इस पत्थर की कीमत फल वाले ने 12 संत्रे लगाई, सबजी वाले ने एक बुरी आलू लगाई, सुनार ने 1000 सुमर्ण मुत्राय लगाई। और जोहरी कहता है कि ये पत्थर इतना कीमती है, कि ये पत्थर देकर तुम मेरी दुकान ले लो। बुद्ध कहता है कि बेटा यही तो बात है, जो तुम्हारे मन के पीछे जीवन चमक रहा है, उसकी कोई कीमत नहीं लगाई जा सकती, आप जानते ही नहीं कि आप में क्या सकती चिपी है। जब भी आप दुनिया के हिसाब से खुद को बेंचमार्क करेंगे, तो दुनिया अपनी अकल के हिसाब से आपकी कीमत लगाएगी। इसलिए खुद के अंदर चिपे बावर को पहचानो और उससे ग्रोव करो, नहीं तो कमपैरिजन और प्रसिदी के चक्कर में परेसान होते रहोगे।